NDA में सीट बंटवारे के ऐलान के बाद लगातार ये चर्चा होती रही कि उपेंद्र कुशवाहा संभवतः नाराज हैं, लेकिन कल उनकी मुलाकात हुई विनोद तावड़े से और उसके बाद अब उपेंद्र कुशवाहा पहली बार सामने आए हैं। कुशवाहा जी, क्या माना जाए, सब कुछ बात हो गई?
हाँ, निश्चित रूप से गठबंधन में जो वार्ता चल रही थी उसका समापन हो गया, सारी चीजें तय हो गई। अब क्या तय हुआ सबके सामने है। हम लोग 40 में 40 कैसे NDA गठबंधन के खाते में डालें, इस बात को लेकर के अब जनता के बीच जाना है।
तो जो एडजस्टमेंट हुआ है उसमें एक लोकसभा सीट और इसके अलावा क्या बातें हुई हैं, थोड़ा आप ही बता दीजिए।
नहीं, देखिए, हमारी पार्टी या कोई भी पार्टी गठबंधन में वार्ता के दौरान अधिक से अधिक अपना शेयर चाहती है, तो उसके आधार पे हम लोगों का भी जो कुछ भी था, लेकिन अंतिम रूप से जो तय हुआ है वही है जो सब लोगों को मालूम है, पब्लिक डोमेन में है। एक लोकसभा और एक काउंसिल की सीट तय हुई है, तो उसके आधार पे बाकी पार्टियों का भी तय हो गया।
एक अंतिम सवाल, pashupati paras आप लोग के सहयोगी नाराज हो गए, उनको कुछ मिला नहीं, असर पड़ेगा इसका, क्या कोशिश आप लोग करेंगे?
नहीं, देखिए, अब कौन किनको क्या मिला नहीं मिला, आज की तारीख में गठबंधन में कौन-कौन है यह सब लोगों को मालूम है। उसके आधार पे NDA गठबंधन में जो भी पार्टी है और जिनको जो मिला है, यह निर्णय किसी एक दल का नहीं, सामूहिक रूप से सभी दल का निर्णय है और उस दृष्टि से अब जनता के बीच में जाना है। अब किसी व्यक्ति के ऊपर कोई टिकना, टीका टिप्पणी की जाए इसकी आवश्यकता नहीं।
चलिए, उपेंद्र कुशवाहा सीधा मैसेज देते हुए कि अब NDA जो है एकजुट होकर लड़ेगी और 40 सीटों पर बिहार में जीत हासिल करनी है। सहयोगी कैमरा पर्सन नदीम आलम के साथ शशि भूषण, आज तक, पटना।